देश की राजधानी दिल्ली में गणतंत्र दिवस पर किसानों की ट्रैक्टर रैली के दौरान हुई हिंसा के एक दिन बाद भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत का एक वीडियो सामने आया है, जिसने कई तरह के सवाल खड़े कर दिए हैं। टिकैत का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद हड़कंप मच गया है। वायरल वीडियो में किसान नेता लोगों से लाठी डंडा साथ लेकर आने की अपील करते नजर आ रहे हैं।
सरकार माननी नहीं, ज्यादा कैड़ी पड़ रही सरकार। अपना ले आइयो झंडा झुंडा भी लगाना, लाठी गोती भी साथ रखियो अपनी झंडा लगाने के लिए, समझ जाइयो सारी बात, ठीक है। झंडा लगागा, तिरंगा भी झंडा वैसा भी लगा लियो उस पर। और आ जाओ बस, अब बहुत बोल लिया, अब आ जाओ जमीन बचाने के लिए आ जाओ, अपनी जमीन नहीं बच रही।
सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे इस वीडियो में राकेश टिकैत कहते नजर आ रहे हैं कि सरकार मान नहीं रही है, ज्यादा कैड़ी पड़ रही है सरकार, लाठी डंडे भी साथ रखियो अपने, समझ जाइयो सारी बात, तिरंगा भी लगाना, अपना झंडा भी लगाना। सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद राकेश टिकैत बुधवार को मीडिया के सामने आए। इस दौरान उन्होंने कहा कि ये वीडियो उनका ही है। उन्होंने कहा कि लाठी कोई हथियार थोड़े ही है। राकेश टिकैत ने कहा कि मैं स्वीकार करता हूं कि मैंने कहा था कि लाठी लेकर आना। राकेश टिकैत ने सवालिया लहजे में पूछा कि कोई बताए कि क्या बिना डंडे के ही कोई झंडा होता है। उन्होंने कहा कि ये किसानों का आंदोलन है और किसानों का ही आंदोलन रहेगा। उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने पुलिस बैरिकेडिंग तोड़ी है वो किसान आंदोलन के हिस्सा नहीं है। राकेश टिकैत ने संयुक्त किसान मोर्चा की अपील पर गणतंत्र दिवस के अवसर पर परेड में भागीदारी निभाने वाले किसानों का शुक्रिया भी अदा किया। उन्होंने परेड के दौरान हुई अप्रिय घटना की कड़े शब्दों में निंदा की है। लाल किले की घटना के बाद राकेश टिकैत अब दूसरे पर ठीकरा फोड़ते भी नजर आए। उन्होंने कहा कि जिसने झंडा फहराया वो कौन था? एक कौम को बदनाम करने की साजिश पिछले दो महीने से चल रही है। कुछ लोग को चिन्हित किया गया है, उन्हें आज ही यहां से जाना होगा। जो आदमी हिंसा में पाया जाएगा उसे स्थान छोड़ना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि delhi police की कार्रवाई के कारण कुछ असामाजिक तत्व ट्रैक्टर रैली में शामिल हो गए, जिनके कारण हिंसा की घटनाएं हुई। बता दें कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर आंदोलनकारी किसानों ने दिल्ली में ट्रैक्टर रैली निकाली थी। इस दौरान लाल किला समेत कई जगहों पर जमकर हिंसा और उपद्रव किया। हालात बिगड़ते देख delhi police को लाठीचार्ज करना पड़ा। कई जगहों पर किसानों ने बैरिकेडिंग तोड़ दी और लोहे की छड़ों को नुकसान पहुंचाया। आर टी ओ पर किसानों ने बैरिकेडिंग पर तैनात पुलिसकर्मियों पर ट्रैक्टर चढ़ाने की भी कोशिश की। उपद्रवियों ने लाल किले पर भारी हंगामा किया और वहां धार्मिक झंडा फहरा दिया था। आखिरकार फोर्स बुलाने के बाद हालात को काबू में किया जा सका। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अपने आवास पर अधिकारियों के साथ आपात बैठक की। वहीं हरियाणा के कई जिलों समेत दिल्ली एन सी आर के अधिकांश हिस्सों में मोबाइल इंटरनेट सेवा बंद रही।
चौदह से अधिक मेट्रो स्टेशन बंद कर दिए गए थे। हरियाणा के तीन जिले सोनीपत, पलवल और झज्जर में टेलीकॉम सर्विस आज शाम पाँच बजे तक बंद रहेंगी। बता दें कि पिछले दो महीनों से प्रदर्शन कर रहे किसानों ने गणतंत्र दिवस पर शांतिपूर्ण तरीके से Tractor Parade निकालने का वादा किया था। किसानों की ट्रैक्टर रैली में अचानक हिंसा भड़क गई। उग्र किसानों ने जमकर हंगामा किया। इस हिंसा में छियासी पुलिसकर्मी समेत सौ से अधिक लोग घायल हो गए। अब तक इस मामले में delhi police ने एक्शन लेना शुरू कर अब इस मामले में delhi police ने एक्शन लेना शुरू कर दिया है। अब तक बाईस एफ आई आर दर्ज हो चुकी हैं। फिलहाल delhi police ने बाईस मामले दर्ज किए हैं, लेकिन अब तक किसी की गिरफ्तारी को लेकर कोई सूचना नहीं है। यहाँ अब भी बड़ा सवाल है कि आखिर इस हिंसा को भड़काने वाले कौन लोग हैं। आंदोलन से जुड़े किसान यूनियनों के नेताओं ने दिल्ली में बवाल और हिंसा से खुद को अलग कर लिया है। दिल्ली में हिंसा फैलाने के लिए कई किसान नेता पंजाबी एक्टर दीप सिद्धू को जिम्मेदार मान रहे हैं, तो कुछ लोग लखा सिंह सिधाना को आरोपी मान रहे हैं। सिधाना कभी अपराध की दुनिया में बड़ा नाम हुआ करता था। पंजाब के बठिंडा का रहने वाला लखा कबड्डी का खिलाड़ी भी रह चुका है। खेल से अपराध और फिर राजनीति में आने वाला लखा किसान आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा था। लखा पर पंजाब में कई संगीन मामलों में केस दर्ज हैं। कुछ लोगों का कहना है कि सामाजिक कार्यकर्ता बन लखा अपनी आपराधिक छवि को बदलने की कोशिश कर रहा है। भारतीय किसान यूनियन के हरियाणा प्रदेश अध्यक्ष गुरनाम सिंह ने पंजाबी फिल्म अभिनेता दीप सिद्धू पर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि किसान संगठनों का लाल किले पर जाने का कोई कार्यक्रम नहीं था। दीप सिद्धू ने किसानों को भड़काया और आउटर रिंग रोड से लाल किला ले गया। किसान शांतिपूर्ण आंदोलन करते रहेंगे, ये आंदोलन धार्मिक आंदोलन नहीं है। वहीं योगेंद्र यादव ने कहा कि दीप सिद्धू और गैंगस्टर से नेता बने लखा सिधाना ने भी किसानों को भड़काने की कोशिश की। इस बात की जांच होनी चाहिए कि किस प्रकार एक माइक्रोफोन के साथ दीप सिद्धू लाल किले तक पहुंच गया। राकेश टिकैत का एक वीडियो सामने आने के बाद लोग मान रहे हैं कि किसान आंदोलन में हिंसा भड़काने के पीछे टिकैत का भी हाथ है, जिस पर आज राकेश टिकैत ने सफाई पेश की है। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, देखते रहिए Janpravad। नमस्कार।